नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं फिजा काजमी। महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे के भक्त को अपनी कांग्रेस में शामिल कराकर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ घिरते नजर आ रहे हैं। ग्वालियर में कमलनाथ की मौजूदगी में बाबूलाल चौरसिया कांग्रेस में शामिल हुए। ये वही बाबूलाल चौरसिया हैं जिन्होंने 15 नवंबर 2017 में नाथूराम गोडसे का मंदिर बनवाया था और गोडसे की आरती उतारी थी। 30 जनवरी 1948 दिल्ली का बिरला भवन, वो तारीख वो जगह जहां बापू को गोली से छलनी कर दिया गया। बापू की हत्या से हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया हिल गई। पंडित नेहरू ने इसे प्रकाश का चले जाना और इंसानियत का अंधेरे से घिर जाने वाला अपराध बताया। अब विडंबना देखिए कि गांधी नेहरू की विचारधाराओं के बूते राजनीति करती रही कांग्रेस में गोडसे भक्त का स्वागत सत्कार हो रहा है, आदर और पुरस्कार हो रहा है। बीजेपी पूछ रही है क्या कांग्रेस इतनी विचार शून्य हो गई है कि उसे गोडसे भक्त में सियासी संभावना दिखने लगी। पिछले दिनों बाबूलाल चौरसिया की एक तस्वीर खूब वायरल हुई जिसमें हिंदू महासभा की केसरिया टोपी, हाथ में आरती की थाली और सामने बापू के हत्यारे की मूर्ति। एक कातिल को आराध्य मानकर आराधना हो रही है। कातिल भी ऐसा जिसने गांधी जैसे युग पुरुष को गोली से छलनी कर दिया था। ये तस्वीर विचलित करने वाली है, खून खौला देने वाली है, लेकिन खुद को गांधीवाद के सबसे बड़े समर्थक बताने वाली कांग्रेस पार्टी को गोडसे का ये भक्त बता रहे हैं। कांग्रेस ने आदर सम्मान के साथ परिवार की सदस्यता ले ली है। मध्य प्रदेश कांग्रेस ने किस धूम धड़ाके से गोडसे भक्त की आग-, आवागमन की, ये ट्वीट देखकर आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। मध्य प्रदेश कांग्रेस ने ट्वीट करके कहा कि हिंदू महासभा के नेता कांग्रेस में शामिल, ग्वालियर के वार्ड 44 के पार्षद और हिंदू महासभा के नेता श्री बाबूलाल चौरसिया आज प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ जी की मौजूदगी में कांग्रेस में शामिल हुए हैं। श्री चौरसिया जी का कांग्रेस परिवार में स्वागत है। आपको बता दें कि बाबूलाल चौरसिया ग्वालियर के वार्ड 44 के पार्षद हैं। 15 नवंबर 2017 को इन्होंने नाथूराम गोडसे का मंदिर बनवाया। मंदिर में नाथूराम गोडसे की पूजा की थी, आरती उतारी गई थी। उस वक्त कांग्रेस ने बाबूलाल चौरसिया के लिए खूब हंगामा किया था, लेकिन अब कांग्रेस ने उनका स्वागत सत्कार किया है। खैर, बाबूलाल चौरसिया ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि गोडसे भक्ति के बारे में मुझे पूछा, उन्होंने बड़ा भोलेपन से जवाब दिया। वो जन्मजात कांग्रेसी हैं, उन्होंने ऐसा कहा और कहा कि हिंदू महासभा ने उन्हें अंधेरे में रखकर गोडसे की पूजा कराई थी। पिछले 2-3 साल से वो इसके इस तरह से कार्यक्रम से दूरी बनाकर चल रहे थे। उनके मन में हिंदू महासभा की विचारधारा सम्मिलित नहीं रही, लेकिन अब इस मामले पर सियासत मध्य प्रदेश में तेज होती जा रही है। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए SPN9news के साथ।